तो आज हम chemistry सीरीज में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है कवर करने वाले हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट जो है आज का टॉपिक है आपका, काफ़ी क्वेश्चंस जो है इस टॉपिक से आते हैं और टॉपिक का नाम है आपका radioactivity या रेडियोधर्मिता। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, छोटा टॉपिक ज़रूर है लेकिन इम्पोर्टेंट भी उतना ही है। तो इससे क्वेश्चंस आते हैं, जैसे कि अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि alpha, beta और gamma rays में किसकी पेनिट्रेटिंग पावर यानी कि प्रतिभेदन क्षमता सबसे ज़्यादा किसकी है। इसके अलावा इस क्वेश्चन से टॉपिक आते, क्वेश्चंस आते हैं कि आपके जो कैंसर का ट्रीटमेंट है, कैंसर डिजीज़ है, उसका ट्रीटमेंट में उसमें कौन सा रेडियो एक्टिव सब्सटेंस या रेडियो एक्टिव जो है rays यूज़ की जाती है। तो ये क्वेश्चंस जो है इस टॉपिक से अक्सर पूछे जाते हैं। तो पूरा टॉपिक हम एक एक चीज़ पढ़ेंगे इस टॉपिक में। तो radioactivity यानी कि रेडियोधर्मिता, सबसे पहले हम बात करें तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि radioactivity कहाँ से हमने सबसे पहले पता चला कि कोई सब्सटेंस जो है, कोई एलिमेंट जो है उसमें रेडियो एक्टिव जैसी कोई क्वालिटी जो है वो होती है। तो आपके एक साइंटिस्ट हुए हैं 1885 में, एक साइंटिस्ट थे एंटनी हेनरी बेरक्यूल। कुछ स्पेलिंग थोड़ी हो सकती है ऊपर नीचे, तो आप इतना याद रखिएगा कि ए एच बेरिक्यूल जो उनका नाम था, एंटनी एंटनी हेनरी बेरिक्यूल। तो इनकी लेबोरेटरी थी, लेबोरेटरी में ये कोई पत्थर लेके आए, ऐसे कोई अननोइंगली कोई पत्थर लेकर आए और उन्होंने अपनी टेबल पर रख दिया। थोड़े दिन उनकी लेबोरेटरी बंद रही, वो काफ़ी दिनों बाद लेबोरेटरी में वापस आए। वापस आए तो देखते हैं कि जिस टेबल पर उन्होंने पत्थर रखा था उसके सामने एक, एक ब्लैक स्क्रीन थी, स्क्रीन लगी हुई थी, आपका जो फोटोग्राफी स्क्रीन होती है वो लगी हुई थी, और वो स्क्रीन जो है वहाँ से काली हो गई। कुछ वहाँ पे जो पत्थर के, जो उन्होंने पत्थर रखा होता उसके सामने जो आपकी स्क्रीन थी, जो आपकी फोटोग्राफी स्क्रीन जो होती है वो काली पड़ गई थी। तो उन्होंने सोचा ये कैसा हुआ, कैसे हो गया। और फिर उसके बाद उन्होंने थोड़ा इन्वेस्टिगेट किया कि ऐसी कौन सी चीज़ है जिसके कारण ये थोड़ा काली हो गई होगी। तो उन्होंने देखा कि ऐसी कोई चीज़ नहीं थी वहाँ पर जिसके कारण वो काली हो सकती थी, बशर्ते आपकी एक चीज़, यानी कि जो उन्होंने मेज़ पर वो पत्थर रखा हुआ था, उन्होंने सोचा कि कुछ ना कुछ इस पत्थर में से ऐसी कोई इनविजिबल rays निकली है, अदृश्य जो है आपकी rays निकली है, जिसके कारण ये जो है आपका वहाँ पे जो स्क्रीन है वो काली पड़ गई है। तो वहाँ से आपका सिद्धांत आया रेडियो एक्टिव की ऐसी जो rays है जो कि इनविजिबल rays होती है उसे हम क्या कहेंगे, रेडियो एक्टिव rays. तो ए एच बेरक्यूल ने सबसे पहले इनके बारे में बताया और इसलिए इन्हें हम क्या कहते हैं, father of radioactivity या रेडियोधर्मिता के जनक। तो इन्हें रेड, फादर ऑफ radioactivity जो है कहा जाता है। उसके बाद आपकी जो है मैडम क्यूरी आई। तो मैडम क्यूरी और उनके जो हस्बैंड थे, उनके दो क्यूरी कपल, इन्होंने जो है काफ़ी जो रिसर्च की रेडियो एक्टिव सब्सटेंसेस पर, और इन्होंने मैडम क्यूरी ने आपका दो रेडियो एक्टिव सब्सटेंस के बारे में बताया, जिसमें से एक था आपका radium और दूसरा था आपका पोलोलैंड। तो वो पोलो पोलैंड से जन्म, उनकी जन्मस्थली थी, तो उसी के नाम पर उन्होंने जो दूसरे का नाम क्या रख दिया, पोलोलैंड। तो ये कौन सा है, radium, और ये है आपका पोलोलैंड। तो इन्होंने दो और रेडियो एक्टिव जो सब्सटेंस है मैडम क्यूरी ने जो है इनकी खोज की कि ये जो है ये ऐसे रेडियो एक्टिव सब्सटेंस है जो कि रेडियो एक्टिव जो है rays प्रोड्यूस करते हैं, अदृश्य जो इनविजिबल rays जो है प्रोड्यूस करते हैं। इन्होंने एक टेम्परेचर के बारे में भी बताया था मैडम क्यूरी ने, और उसे हम क्या कहते हैं, क्यूरी टेम्परेचर। क्यूरी टेम्परेचर क्या होता है? तो उन्होंने कहा कि हर सब्सटेंस का जो है अपना एक पर्टिकुलर जो है टेम्परेचर होता है। मान लीजिए ये मोबाइल है, तो इस मोबाइल का भी क्या है अपना एक क्यूरी टेम्परेचर है कि एक लिमिट तक ही ये जो है इतना यूज़ हो जाएगा कि इतना गर्म हो सकता है, इसकी एक लिमिट होगी इसका टेम्परेचर की, उसके बाद जो है ये काम नहीं करेगा क्योंकि इसकी वहाँ पर जो है इसकी जो चुंबकत्व है, इसकी जो मैग्नेटिक फील्ड है वो ख़त्म हो जाएगी। तो इसका क्या है, इसके गर्म होने की क्षमता है, यानी कि इसका एक पर्टिकुलर क्यूरी टेम्परेचर है। तो क्यूरी टेम्परेचर के बारे में भी जो है मैडम क्यूरी ने ही बताया था। उसके बाद तो ये चीज़ें हमने देखी, थोड़ी सी फंडामेंटल चीज़ें हैं radioactivity के बारे में। उसके बाद हम बार बार बोल रहे हैं कि जो रेडियो एक्टिव जो है एक्टिविटी में हम रेडियो एक्टिव rays जो कि इनविजिबल rays होती है उसके बारे में पढ़ते हैं। तो आगे एक साइंटिस्ट हुए, उन्होंने बोला, उन्होंने थोड़ा रिसर्च की इन रेडियो एक्टिव rays के बारे में। उन्होंने बोला कि ये आखिर rays जो है वो है क्या, हम इसके बारे में पता करें। उससे पहले एक चीज़ लिख लें कि जो हमारा पीरियोडिक टेबल है, हम जिसमें सारे जो एलिमेंट्स रखते हैं, उन एलिमेंट्स में ऐसा क्यों है कि कुछ सब्सटेंसेस ही रेडियो एक्टिव है, बाकी सब्सटेंस रेडियो एक्टिव क्यों नहीं है? सारे एलिमेंट्स की जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो सारे एलिमेंट्स radioactivity शो क्यों नहीं करते? तो इसका एक रीज़न बताया गया कि जो हमारा एटम है, ये आप एटम के अंदर न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस में क्या होते हैं आपके प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं। तो जब किसी न्यूक्लियस में, जब किसी एटम में जो आपके नंबर ऑफ प्रोटॉन जो है इनकी संख्या नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स की अपेक्षा बहुत ज़्यादा गुना ज़्यादा हो जाए, तो वो जो एलिमेंट्स है उनका जो एटम है वो radioactivity जो है शो करने लग जाते हैं। तो इसी यहाँ पर एक चीज़ कहा गई कि वो एलिमेंट्स, वो एलिमेंट्स जिनका जो एटॉमिक नंबर जो है आपका ज़्यादा होगा 82 से, 82 से ज़्यादा होगा वो जो एलिमेंट्स हैं वो आपका radioactivity जो आपकी rays है, जो रेडियो एक्टिव जो rays है वो प्रोड्यूस, प्रोड्यूस जो है कर सकते हैं। तो किन एलिमेंट्स में आपकी हो सकती है radioactivity जिनका एलिमेंट जो है 82 से ज़्यादा हो। तो 82 किसका है? 82 एटॉमिक नंबर है आपका लेड का, लेड का जिसका जो सिंबल है पीबी है। और 82 एटॉमिक नंबर से ज़्यादा यानी कि कहाँ से शुरुआत मानी गई, 83 एटॉमिक नंबर, और 83 एटॉमिक नंबर है आपका बिस्मथ का जिसका आपका सिंबल है बी आई। तो यहाँ पर अब कोई क्वेश्चन पूछा जाए, आपको ऑप्शन दे दिया जाए कि एक का एटॉमिक नंबर है 12, एक एटॉमिक नंबर है आपका 64, एक है आपका 74 और एक है आपका 98। इन चारों में से आपको बताना है कि कौन सा एलिमेंट्स है, कौन सा एटॉमिक नंबर है जो आपका, जिसका एलिमेंट जो है आपका radioactivity शो करेगा। तो आप क्या आंसर बताएंगे? आप बताएंगे 92। क्यों? क्योंकि 92 जिसका जो एटॉमिक नंबर है 82 है, यानी कि एटॉमिक नंबर यानी कि जिसका प्रोटॉन कितने हैं, प्रोटॉन 82 से ज़्यादा है। तो एटॉमिक नंबर इक्वल क्या होता है, नंबर ऑफ प्रोटॉन भी आपका होता है। तो ये आप यहाँ से आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद हम डिस्कस कर रहे थे कि आपका जो एक साइंटिस्ट हुए rutherford, उन्होंने बताया कि आखिर ये इनविजिबल जो rays है ये आखिर है क्या, क्यों ना हम इनके बारे में पता लगाएं कि इनकी जो क्वालिटीज़ है या इनकी प्रॉपर्टीज़ है वो क्या होती है। तो rutherford ने क्या किया, rutherford ने क्या किया, उन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया। उन्होंने एक बेसिन लिया, कांच का बेसिन लिया, ये आपका मान लीजिए एक बेसिन है, ठीक है। तो एक कांच का बेसिन लिया और यहाँ पर आपने उन्होंने क्या किया, कोई रेडियो एक्टिव जो है सब्सटेंस इन्होंने रख दिया। तो यहाँ पर आप radium मान लीजिए, तो कोई रेडियो एक्टिव सब्सटेंस रखा, radium रखा। उसके अलावा यहाँ पर एक जो है आपका इन्हें उन्होंने इलेक्ट्रिक फील्ड जो है क्रिएट कर दी। इलेक्ट्रिक फील्ड में आपकी जो है दो इलेक्ट्रोड्स होती हैं, यहाँ पर होगी आपकी एनोड और ये होगी आपकी कैथोड। तो ये है आपकी एनोड जिस पर कैसा चार्ज होता है, एनोड पर आपका हमेशा पॉजिटिव चार्ज जो है आपका होता है, और ये होगी आपकी कैथोड। दो इलेक्ट्रोड जो है इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड में इन्होंने रखी, और कैथोड के ऊपर हमेशा कौन सा चार्ज होता है, उसके ऊपर हमेशा नेगेटिव चार्ज होता है। तो अब इन्होंने एक्सपेरिमेंट कराया और यहाँ पर उन्होंने देखा कि यहाँ से जो रेडियो एक्टिव जो हमने सब्सटेंस रखा, radium, radium रखा, इसकी जो rays थी, उन्होंने ये नोटिस किया अपने एक्सपेरिमेंट में कि इनकी कुछ rays जो है आपकी किस ओर चली गई, कुछ rays आपकी एनोड की तरफ गई यानी कि पॉजिटिव चार्ज की ओर, कुछ rays आपकी कैथोड की ओर यानी कि नेगेटिव चार्ज की ओर चल गई। तो कुछ ऐसी भी rays थी जो दोनों ही चार्ज के अगेंस्ट ना जाकर जो है आपकी सीधा चली गई। तो यहाँ से rutherford ने जो है अंदाज़ा लगाया कि जो रेडियो एक्टिव सब्सटेंस है, जो rays इनविजिबल rays प्रोड्यूस करते हैं, वो दरअसल वो कितने तरह की हैं, वो आपकी तीन तरह की जो है rays होती हैं। कौन कौन सी? एक वो जो एनोड की तरफ गई, यानी कि एनोड की तरफ गई उसके ऊपर कैसा चार्ज होगा, उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज होगा, क्योंकि opposite charges attracted each other. तो पॉजिटिव चार्ज की तरफ नेगेटिव चार्ज जाएगा, नेगेटिव जो है आपकी rays जाएगी। वो रे जो कि आपकी कैथोड की तरफ गई उसके ऊपर कौन सा चार्ज होगा, वो पॉजिटिव चार्ज होगा, क्योंकि यहाँ पर कैथोड नेगेटिव है तो इसके पास पॉजिटिव चार्ज वाली रे आएगी। और इसके बाद उन्होंने कहा कि वो तीसरी रे जो दोनों ही इलेक्ट्रोड की तरफ ना जाकर आपकी सीधी चलेगी, उसके ऊपर कौन सा चार्ज होगा, इसके ऊपर जो है आपका कोई चार्ज जो है आपका नहीं होगा। तो यहाँ से rutherford ने बताया कि आपकी टोटल जो है तीन तरह की जो है rays होती है, और इन तीन तरह की rays में उन्होंने बताया एक होती है आपकी alpha ray. तो ये तीन तरह की रेडियो एक्टिव rays कौन कौन सी होगी, alpha ray, सेकंड होगी beta ray और थर्ड होगी आपकी gamma ray. कौन सी होगी? gamma ray. और साथ ही इन्होंने कहा कि जो alpha ray होगी इसमें जो आपका कैसा चार्ज है, alpha rays जो कि आपकी कैसी है, पॉजिटिव rays. तो ये जो कैथोड की तरफ गई है ये आपकी कैसी है, ये पॉजिटिव rays है जिसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है। beta rays ये आपकी नेगेटिव चार्ज होगी और जो gamma ray होगी उस पर आपका कोई चार्ज नहीं होता। तो क्या हुआ, कोई चार्ज नहीं होता। और जो एक्सरेज है जिसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है ये आपके दो यूनिट के इक्वल होती है और beta ray जो कि नेगेटिव चार्ज है ये आपके जो है एक यूनिट के इक्वल होते हैं, यानी कि एक इलेक्ट्रॉन जो है आपका इसके ऊपर होता है। तो ये चीज़ें किसके किसके द्वारा डिराइव की गई, ये आपके rutherford ने अपने एक्सपेरिमेंट के थ्रू जो है हमें समझाया कि ये जो है आपका जो रेडियो एक्टिव सब्सटेंस है वो तीन तरह की रेज rays जो है प्रोड्यूस करती है। अब यहाँ पर आप एक चीज़ देखिए तो alpha rays में जो पॉजिटिव चार्ज है जो कि दो यूनिट के इक्वल है, तो जो आपका हीलियम है, हीलियम का जो एटम है उसमें आप देखिए तो नंबर ऑफ उसका एटॉमिक नंबर कितना है, दो है। नंबर ऑफ प्रोटॉन्स कितने हैं, दो है। तो ये जो ये आपका जो वन जो एक्सरे जो आपका alpha ray है वो आपका दो यूनिट जो कि आपका दो एटॉमिक नंबर है हीलियम का, नंबर ऑफ प्रोटॉन्स कितने हैं, दो है, तो इसके इक्विवेलेंट जो है x ray gamma alpha ray को जो है इन्होंने बताया। तो ये चीज़ भी आपको याद रखनी है। मेन चीज़ आपको ये तीनों याद रखनी है, alpha ray, beta ray, gamma ray, इन पर कौन कौन सा चार्ज है ये भी याद रखना है। अब हम देखते हैं कि इन तीनों ही rays में से जो आपकी सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट कौन सी rays है, सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट यानी कि सबसे ज़्यादा पेनिट्रेटिंग पावर, सबसे ज़्यादा प्रतिभेदन क्षमता जो है वो किसकी है।
तो किसकी है? तो सबसे ज़्यादा है आपकी, और सबसे कम देख लेते हैं तो alpha ray की सबसे कम जो है आपकी पेनिट्रेटिंग पावर है, सबसे कम प्रतिभेदन क्षमता है। उससे ज़्यादा है आपकी किसकी? beta ray. उससे ज़्यादा किसकी है? gamma ray. तो gamma rays की सबसे ज़्यादा प्रतिभेदन क्षमता है, सबसे ज़्यादा जो है इसकी क्या है, इसकी सबसे ज़्यादा पेनिट्रेटिंग पावर है। या प्रतिभेदन क्षमता। तो gamma rays की सबसे ज़्यादा जो है आपकी पेनिट्रेटिंग पावर है, इसकी प्रतिभेदन क्षमता सबसे ज़्यादा है। अगर यहाँ पर हम एक्स rays की बात करें तो एक्स rays कहाँ स्टैंड करेगा पेनिट्रेटिंग पावर में? तो एक्स rays लास्ट में, यानी कि इन सबसे ज़्यादा जो है आपकी पेनिट्रेटिंग पावर किसकी होती है? एक्स rays की होती है। क्लियर? तो यहाँ पे चीज़ याद रखें। अगर कंपेयर करें तो जो alpha rays है वो जो rays है आपका, वो जो ए फोर साइज शीट है उसको पेनिट्रेट कर सकती है। beta ray की बात करें तो इससे ज़्यादा पेनिट्रेटिंग पावर है, तो इससे ज़्यादा पेनिट्रेटिंग पावर यानी कि कितनी, तो टेन सेंटीमीटर की जो एल्यूमिनियम शीट होगी ये उसको पेनिट्रेट कर सकती है। gamma ray की बात करें तो ये हंड्रेड सेंटीमीटर के जो एल्यूमिनियम शीट है उसे पेनिट्रेट कर सकती है। और आपके एक्सरेज की बात करें तो एक्सरेज जो है आपके किसी भी सॉलिड सब्सटेंस को जो है वो आपका पेनिट्रेट कर सकता है। तो एक्सरेज में हम यूज़ भी करते हैं। अगर हमारी बॉडी देखें तो आ, कहीं फ्रैक्चर हो जाए तो फिर आ, आपका जो है एक्सरेज, हम एक्सरे कराते हैं। एक्सरे जो हम फिल्म लेकर आते हैं उस वो कौन सी rays के थ्रू बनता है, वो आपके एक्सरेज के थ्रू बनता है, जिस जो कि हमारी बोन्स को पेनिट्रेट करके देखती है, हमारी बॉडी में पेनिट्रेट करके देखती है कि कहाँ पर जो है आपका फ्रैक्चर हुआ है। तो बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ में भी एक्सरेज का यूज़ होता है कि क्रिस्टल्स को डिटरमाइन करने के लिए कि कहाँ जो है आपका जो डिफ़ॉल्ट है। तो ये याद रखना है, पूछा जाता है कि सबसे ज़्यादा और सबसे कम जो है पेनिट्रेटिंग पावर या प्रतिभेदन जो क्षमता है वो किसकी है। उसके बाद हम देखते हैं कि जो आपका cancer treatment होता है, cancer treatment में जो रेडियो एक्टिव तत्व होते हैं वो कौन कौन से यूज़ होते हैं। तो यहाँ तक समझ आ गया, यहाँ तक समझ आ गया तो मुझे जल्दी से कमेंट करके बताएं। तो इसके बाद हम देखेंगे कि जो आपका क्या है, इसके बाद हम देखेंगे कि जो आपका cancer treatment है उसमें कौन-कौन से जो है रेडियो एक्टिव तत्व यूज होते हैं, कौन-कौन सा जो है आइसोटोप जो है यूज होता है। हम्म। तो यहाँ पर नेक्स्ट लिखें cancer treatment.
तो cancer treatment में बहुत बार क्वेश्चन आता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अगर इस टॉपिक में पूरा पूछे तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हम अभी कवर करने जा रहे हैं। तो cancer treatment में, तो cancer treatment में पहली चीज़ आपको नोट करनी है कि इसमें कौन सी rays यूज होती है। तो इसमें gamma rays यूज होती है। कौन सी rays यूज होती है? gamma rays यूज होती है। सेकंड क्वेश्चन पूछा जाता है कि इसमें कौन सा आइसोटोप यूज होता है। तो इसमें आइसोटोप यूज होता है कोबाल्ट 60। तो कोबाल्ट 60 आइसोटोप जो है यूज होता है। आइसोटोप क्या होते हैं? वो एलिमेंट्स, वो एटम्स जिनका एटॉमिक नंबर, जिनमें जो प्रोटॉन के जो नंबर है, प्रोटॉन नंबर सेम होता है, लेकिन जो उनके नंबर ऑफ न्यूट्रॉन है वो डिफरेंट डिफरेंट होते हैं, तो उन्हें हम आइसोटोप कहते हैं। तो कोबाल्ट 60 जो है आपका इसका आइसोटोप जो है वो cancer treatment में यूज़ जो है आपका होता है। अब उसके बाद इनर्ट गैस जो है वो कौन सी यूज़ होती है? इनर्ट गैस तो वो आपकी यूज़ होती है रेडॉन। कौन सी यूज़ होती है? रेडॉन। तो ये तीन चीज़ें आपको याद रखनी है cancer treatment में। gamma rays यूज होती है, कोबाल्ट 60 आइसोटोप यूज होता है और रेडॉन जो है इनर्ट जो है आपकी गैस यूज होती है। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है कि cancer treatment में radioactivity की क्या एप्लीकेशन है। अब उसके बाद आपका रह जाता है, हम देखेंगे, अब आगे पढ़ेंगे कि जो हमने देखा कि कोई भी एलिमेंट्स जो है हम पीरियोडिक टेबल में देखते हैं वो radioactivity शो क्यों करते हैं, क्योंकि अगर उनके जो एटम में नंबर ऑफ प्रोटॉन्स की जो मात्रा है वो न्यूट्रॉन्स की मात्रा की अपेक्षा बहुत ज़्यादा हो जाती है, जिससे कि जो वो आपका एटम है वो आपका थोड़ी अनस्टेबिलिटी शो करने लग जाता है, जिसके कारण वो इनविजिबल rays को प्रोड्यूस करता है, जिसे हम रेडियो एक्टिव rays कहते हैं। तो ये आज के टॉपिक था, इसी टॉपिक को हम आगे की क्लास में भी कंटिन्यू करेंगे। इस टॉपिक का नेक्स्ट पार्ट एक और आएगा। तो आज का लिए बस इतना ही, आज के लिए इतना ही आप याद रखें जितना मैंने पढ़ाया है इस चीज़ को रिवाइज कर लें। नेक्स्ट क्लास में हम इसका आगे का पार्ट जो है देखेंगे। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो, समझ आ गई हो। वीडियो अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दिया करें, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें, और कोई डाउट हो तो नीचे मुझे वीडियो के बाद कमेंट सेक्शन में पूछ लें, इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं, Telegram ग्रुप को ज्वाइन करके वहाँ भी आप उनसे कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, लिंक नीचे दे दिया गया है। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thank you so much.